Very warm welcome to all of you to Self Selection Board of One Step Towards Uniform. मेरा नाम है Shubham Varshney और आज हम बात करेंगे Idioms and Phrases के बारे में एंड वोकैबुलरी के बारे में। ये टॉपिक आपकी इंडियन ARMY, NAVY, AIRFORCE तीनों ही uniform को पाने में मदद करेगा through CDS, NDA, AFCAT, INET and territorial ARMY. अब जरा शुरू करते हैं। पहला Idioms and Phrases है हमारे सामने carry matter with the high end. Carry matter with the high end मतलब होता है to deal with the person strictly. For example army में जो कमांडिंग ऑफिसर होता है, जो उसके नीचे सोल्जर्स होते हैं, उनके साथ स्ट्रिक्टली पेश आता है, तो उसे हम कहेंगे carry matter with the high end. Clip one's wing. Clip one's wing का अगर हिंदी में मुहावरा निकाले तो उसका मतलब होता है किसी के पंख काट देना, मतलब किसी को वीकन कर देना, कमजोर कर देना। अगला है come home to. Come home to मतलब होता है टू अंडरस्टैंड। एग्जाम्पल देखिए, Seema wanted to be a teacher in the college but soon it came home to her that she was not fit for the job as she was only a graduate. Seema teacher बनना चाहती थी कॉलेज में, बट उसको जल्दी ये बात समझ में आ गई कि वो फिट नहीं है जॉब के लिए क्योंकि वो खाली एक ग्रेजुएट है। अगला है come to stand still. Come to stand still मतलब सडनली स्टॉप हो जाना कहीं। आप फॉर एग्जांपल मसूरी जा रहे हैं, मसूरी जाते वक्त आपकी गाड़ी जर्नी में कहीं रुक जाए एकदम से, तो उसे हम कहेंगे come to a sudden stop. और इसके लिए हम जो ईडियम यूज करेंगे वो है कम टू स्टैंड स्टिल। अगला है come off with the flying colours. Come off with the flying colours मतलब सक्सेसफुली। आपने बहुत लोगों से सुना होगा, स्पीचेस में बहुत सुना होगा कि फ्लाइंग कलर से पास आउट हो गया, तो यहाँ पर क्या होता है, सक्सेसफुल हो जाना। Cross one's mind. Cross one's mind मतलब ध्यान में आना। फॉर एग्जाम्पल आप घर से निकले, आप अपनी चाबी भूल गए, तो आपके दिमाग में क्या, क्या बात आई है, ध्यान आई कि मैं चाबी भूल गया हूँ, तो ध्यान में आना मतलब क्रॉस वंस माइंड। अगला है cry for the moon. Cry for the moon मतलब कोई भी चीज जो इंपॉसिबल है उसे पाने की इच्छा रखना, उसे हम कहते हैं cry for the moon. Carry favour with. Carry favour with, win favour of somebody. Win favour of somebody, अब जरा इसको जरा ध्यान से समझे। फॉर एग्जाम्पल आपके यहाँ कोई सरकारी आदमी हो तो वो जो उसके ऊपर ऑफिसर बैठा होता है ना, उसको हमेशा प्लीज करने की कोशिश करता रहता है जिससे उसे फेवर मिल सके, तो इसे हम कहते हैं carry favour with. Call a spade a spade मतलब कोई भी बात सच बोल देना, भले ऐसे जाने कि वो सामने वाले को कड़वी लगेगी या अच्छी लगेगी, इसे कहते हैं call a spade a spade. Carry the day. Carry the day मतलब टू विन अ विक्ट्री। मतलब फॉर एग्जाम्पल अभी इंडिया और अफगानिस्तान का वर्ल्ड कप में मैच हो रहा था जिसमें अफगानिस्तान इंडिया पे भारी पड़ रही थी, तो इनिशियली उनका डे बेकार जा रहा था, पर आखिर में इंडिया जीत गई, तो उनका क्या हुआ, कैरी द डे हो गया, मतलब आखिर में उनको जीत मिल गई। Cut a sorry figure. Cut a sorry figure मतलब टू गिव अ पुअर शो। अब जरा इसका एग्जाम्पल मैं कहूँ, फॉर एग्जाम्पल आप किसी मीटिंग में बैठे हैं और मीटिंग में आपसे सलाह मांगी गई और आपने गलती से कुछ बोल दिया और जिसकी वजह से आपका बेकार इंप्रेशन बनना है, तो हम कहेंगे cut a sorry figure. Cry over spilled milk. Cry over spilled milk मतलब हुआ गेटिंग अपसेट ऑफ समथिंग। इसमें एक सबसे बड़ा एग्जाम्पल यह है, careless student often have a cry over spilled milk during the exam. जो केयरलेस स्टूडेंट होते हैं ना, जो ध्यान से काम नहीं करते, वो हमेशा अपसेट रहते हैं एग्जाम टाइम में क्योंकि उनका एग्जाम खराब जाता है। चलिए अगला है cut one's coat according to one's cloth. अब इसका जरा हिंदी में मुहावरा बोलूं तो आप जल्दी समझ जाएंगे। पैर उतने फैलाओ जितनी चादर हो, तो इसका मतलब हो गया cut one's coat according to one's cloth. अब आते हैं वोकैबुलरी पे। वोकैबुलरी में पहला है अमलगमेट। अमलगेट मतलब होता है यूनाइट इनटू वन बॉडी। अब जरा यहाँ पर एग्जांपल देखिए, दो कंपनी है और वो किसी एक कंपनी में मर्ज हो जाए तो हम कहेंगे अमलगमेट। अगला है अपीज। अपीज मतलब होता है किसी को खुश करना। आपने देखा होगा पॉलिटिकल लीडर वादे बहुत ऐसे करते हैं जिससे आम आदमी खुश हो जाए। अगला वर्ड है अप्राइज। अप्राइज मतलब होता है इन्फॉर्म करना। एग्जाम्पल है minister was apprised of the dangerous situation. Minister को पता था डेंजरस सिचुएशन के बारे में। अगला है आर्ड्यूअस। आर्ड्यूअस मतलब होता है हार्ड स्ट्रीनस, मतलब a journey of Amarnath shrine is very arduous. Arduous हो गई, अमरनाथ की जो जर्नी है वो बहुत ही मुश्किल है, तो उसे हम कहेंगे आर्ड्यूअस। अपरहेंड मतलब अरेस्ट या फियर। देखिए जब आप पुलिस आपको उठा के ले जाती है तो आपको क्या करती है कि हम आपको अरेस्ट करने आए, तो इंग्लिश में उसका सिनोनिम हुआ अपरहेंड। अगला वर्ड है एमुलरेट। एमुलेट मतलब होता है इंप्रूव करना। जरा एग्जांपल देखिए, unless we ameliorate the condition of the working class we can not expect the prosperity of the country. जब तक हम वर्किंग क्लास की कंडीशंस को एमुलेट नहीं करते तब तक हमारा देश प्रॉस्पेरिटी की तरफ नहीं बढ़ेगा। अगला है एडुलेशन। एडुलेशन होता है प्रेज एंड फ्लैटरी। अब जरा यहाँ पर एग्जांपल देखिए, false adulation of the leader by their follower is a common practice these days. कि किसी की बहुत ही ज्यादा तारीफ कर देना एक कॉमन एडुलेशन है। जरा मैं इसको थोड़ा एक दोबारा समझाता हूँ कि एडुलेशन मतलब होता है किसी को फ्लैटर करना, मतलब बहुत ही ज्यादा तारीफ कर देना। अगला वर्ड है एनिमोसिटी। एनिमोसिटी मतलब होता है एक्टिव एनिमिटी। अब जरा एनिमोसिटी का जरा आप सेंटेंस देखिए, animosity between the two leaders has embittered the relation between the two communities. दो लीडर हैं, उनके बीच में लड़ाई झगड़ा चल रहा है किसी बात को लेके, उसके बीच उसकी वजह से उनकी जो कम्युनिटी है उनकी में भी झगड़ा शुरू हो गया है, तो ये हो गया एनिमोसिटी, मतलब एक्टिव एनिमी एनिमी। अगला वर्ड है ऑडिसिटी। ऑडिसिटी मतलब होता है बोल्डनेस। आपने ऑडिसिटी से कुछ ऑडियो ऑडियो आपके दिमाग में आ रहा होगा, बट आपको यहाँ पर दिमाग में फर्म करना होगा कि ऑडियो से कुछ रिलेशन नहीं है इसका, इसका मतलब होता है बोल्डनेस, किसी चीज में बोल्ड होना। अगला वर्ड है एमनेसिटी। एमनेसिटी मतलब होता है जनरल पार्डन, मतलब माफ कर देना। फॉर एग्जाम्पल आज किंग का बर्थडे है तो उसने जो लोगों की सजा है वो कम कर दी, तो वो हो गया जनरल पार्डन। अगला है एंशलरी। एंशलरी मतलब होता है accessory. For example आपको कोई काम करना है तो आपको उसके लिए बेसिक चीज़ों की इस्तेमाल की जरूरत होगी, तो जो बेसिक चीज़ें होंगी उसे हम कहेंगे एंसिलरी। एग्जाम्पल देखिए, he is serving in the ancillary unit of a multinational company. वो एक कंपनी की एक ऐसी यूनिट में काम करता है जो बेसिक फैसिलिटी प्रोवाइड कराती है मल्टीनेशनल कंपनीज को। अगला है एग्रेरियन। जरा मैं स्क्रीन क्लियर करता हूँ। सो एग्रेरियन, शायद मैं इसकी प्रोनाउंसिएशन गलत बोल रहा हूँ। एग्रेरियन मतलब होता है फार्मिंग। अब जरा इसका एग्जांपल देखिए, in spite of agrarian reforms Indian agriculture has not shown remarkable progress. हमारी जो गवर्नमेंट है उसने फार्मिंग के रिगार्डिंग कई कानून बनाए हैं एग्रीकल्चर के रिगार्डिंग, बट उसमें कोई रिमार्केबल प्रोग्रेस नहीं हुई है। तो एग्रेरियन मतलब फार्मिंग। एक्यूमन, एक्यूमन मतलब होता है मेंटल कीननेस। जरा इस बात को समझें कि इसका मतलब कैसे है। ये जो जूइश होते हैं, या मैं कहूँ गुजराती, आप ज़्यादा गुजराती समझ पाएंगे, गुजराती लोग जो होते हैं या मारवाड़ी लोग जो होते हैं, उनका दिमाग एक्यूमन होता है, मतलब तेज होता है बिजनेस के अंदर। तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे एक्यूमन का मतलब। अगला है एब्रेसिव। एब्रेसिव मतलब होता है ऑफेंसिव। एग्जाम्पल है nobody like her abrasive and haughty behaviour. Abrasive मतलब हो गया ऑफेंसिव, और हॉटी मतलब होता है कि एक एरोगेंट सीनियर। तो यहाँ पर कोई पसंद नहीं करता एक एब्रेसिव या हॉटी पर्सन को या बिहेवियर को। एमुलेंट, एमुलेट मतलब होता है चार्म अगेंस्ट ईवल। मतलब आपने देखा होगा आप लॉकेट पहनते होंगे जो आपका लकी लॉकेट है, या मुसलमानों में क्या होता है एक आपको ताबीज दी जाती है, या क्रिश्चियंस में क्या होता है लॉकेट आई मीन क्रॉस दिया जाता है, तो वो क्या होता है लकी चार्म, तो उसे हम कहेंगे एमुलेट। ये होता है वीडियो का एंड। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें, और ज़्यादा पसंद आ गई हो तो घर पे खाने पे इन्वाइट करना मत भूलें। सो, मैं इसको किताब के बारे में बात करना चाहूँगा, ऑब्जेक्टिव जनरल इंग्लिश। ये किताब, ये होता है वीडियो का एंड। मैं बात करना चाहूँगा ऑब्जेक्टिव जनरल इंग्लिश की, जहाँ से सारे वर्ड्स पिकअप किए गए हैं। आप इसका रेफर ले सकते हैं। ये एस पी बख्शी की है और ये बेस्ट सेलिंग किताब है, और इसमें यूपीएससी के रिलेटेड जितने भी एग्जाम्स हैं उसके अकॉर्डिंग इसको इंग्लिश को डिफाइन किया गया है इसके अंदर, किताब के अंदर। मैं लेता हूं आपसे विदा। मेरे लिए कोई मैसेज हो तो हैशटैग varshney करके कमेंट बॉक्स में आप बताइए। जय हिंद, टेक केयर, बाय बाय।